जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको एक इतना बेहतरीन फेस पैक बताने वाली हूँ जिससे आपके चेहरे की हर एक समस्या खत्म हो जाएगी। ये फेस पैक आपको केवल सप्ताह में दो दिन लगाना होगा, रोज़ लगाने का कोई झंझट नहीं इसका। बिल्कुल घरेलू चीज़ों से बन रहा है ये फेस पैक। इसके लिए आपको बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। जिन चीज़ों से ये फेस पैक बनवा रही हूँ, सारी चीज़ें आपके अपने घर में उपलब्ध हैं। कैसे बनेगा, कितनी कितनी मात्रा में सामान डालना है, आप देख सकते हैं। इस फेस पैक से आपके चेहरे की जो स्किन ढीली हो जाती है, उसका ढीलापन दूर होगा। समय से पहले जो झुर्रियाँ आ जाती हैं, वो ख़त्म होंगी या चेहरे के ऊपर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ हो गई हैं धीरे धीरे करके वो भी ख़त्म हो जाएँगी। चेहरा आपका एकदम खूबसूरत हो जाएगा, चमकदार हो जाएगा और स्किन टाइट हो जाएगी। आँखों के आसपास आपके जो ये डार्क सर्कल हो जाते हैं, काले घेरे हो जाते हैं, वो भी इस फेस पैक से एकदम ख़त्म हो जाएँगे। चेहरे के ऊपर झाइयों के निशान हैं, डार्क स्पॉट्स हो गए हैं या छोटे छोटे से तिल जैसे धब्बे पड़ गए हैं तो भी रेगुलर इस फेस पैक का यूज करने से ख़त्म हो जाएँगे। और मैंने पहले ही बताया आपको ये रोज़ नहीं लगाना है, हफ्ते में केवल दो दिन लगाना है। तो आइए देखते हैं किन किन चीज़ों से ये फेस पैक बनेगा।
तो देखिए, ये है हमारे पास में एक चम्मच कच्चा दूध, कच्चा ही दूध आपको लेना है। और ये हमारे पास में है एक चम्मच मैदा। अब इसी के साथ हम कुछ और चीज़ें मिक्स करेंगे, आप देखते रहिएगा। तो इस मैदा को सबसे पहले इस दूध में मिक्स करते हैं।
तो देखिए, दूध के साथ में मैदा डाल दिया है। अब इसी के अंदर हम आधा चम्मच के लगभग कॉफ़ी पाउडर डालेंगे। तो देखिए, ये आधा चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाल दिया है, इससे अधिक आपको नहीं डालना है। और कॉफ़ी के डिब्बे को हमेशा ढक के अच्छी तरीके से बंद करके रखिए ताकि उसमें नमी ना जाने पाए। अब इन चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए, इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और अब ये लगाने के लिए एकदम रेडी है।
तो देखिए, ये बन के कुछ इस तरीके से रेडी हुआ है। अब इसको हम अपने पूरे फेस पे अप्लाई करेंगे। मैंने अपना चेहरा साफ कर लिया है, आप देख सकते हैं मैंने अपना चेहरा कच्चे दूध से कॉटन की हेल्प से साफ कर लिया। आपको भी ऐसे ही सबसे पहले अपने फेस को क्लीन करना है, उसके बाद में फेस पैक को लगाना है। अब देखिए, ये इस तरीके से है, थिक है ना, ये पतला है ना ज़्यादा ही थिक है। तो इस तरीके से इसको अपने पूरे फेस के ऊपर आपको फैला देना है। सबसे पहले आपको यहाँ लगाना है अंडर आइज में। ये आपको आँख के इस एरिया में नहीं लगाना है, लेकिन अंडर आइज आप इसको लगा सकते हैं। तो देखिए, पूरे फेस के ऊपर ये फेस पैक लगा लिया है। अब इसको आप 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 20-25 मिनट में ये पूरी तरीके से सूख जाएगा। और अगर पूरी तरीके से नहीं भी सूखा है, क्योंकि हमारे यहाँ तो भाई आज बारिश हो रही है, थोड़ा सा नमी का मौसम है, तो अगर नहीं भी पूरी तरीके से सूखता तो भी आपको 20-25 मिनट के बाद में अपने चेहरे को गीला करना है। और गीला करने के बाद में हल्के हल्के हाथों से 2-3 मिनट की मसाज करते हुए इस फेस पैक को धोना है। तो मिलते हैं 20-25 मिनट के बाद। तो देखिए, हो चुके हैं पूरे 25 मिनट और पूरी तरीके से ये फेस पैक सूख चुका है। धो लेते हैं इसको। तो देखिए, फेस को मैंने धो लिया है।
आप देख सकते हैं फेस को धोने के बाद सुखा भी लिया है मैंने। तो आप देख सकते हैं कितनी बेहतरीन चमक आई है फेस के ऊपर, सॉफ्टनेस है। इस तरीके से आपको ये फेस पैक बनाना है। इसको केवल हफ़्ते में दो दिन लगाना है।
तो देखा आपने, बहुत ही कम चीज़ों से, केवल तीन चीज़ों से आपने इस फेस पैक को बनाया और अपने चेहरे पर आपको कैसे लगाना है, कितनी देर लगाना है, कैसे धोना है, सारी चीज़ें आपने देखी। ये एक बहुत ही बेहतरीन नेचुरल फेस पैक है। इसका किसी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं मिक्स की है जिससे कि आपके फेस को किसी तरह की कोई भी समस्या का सामना करना पड़े। कोई भी आपके चेहरे के ऊपर इस फेस पैक से परेशानी तैयार नहीं हो सकती। आपके चेहरे की जो भी परेशानियाँ हैं उनको ये फेस पैक दूर करेगा। उसके अलावा दिनों दिन आपका चेहरा खूबसूरत होता चला जाएगा और आपकी स्किन टाइट बनी रहेगी, चमकदार बनी रहेगी, चेहरा बहुत ही खूबसूरत होगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर लगता है कि वास्तव में इफ़ेक्टिव है, किसी के काम आ सकता है या काम का है, आपके काम का है, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।